तो गाइस कुछ दिन पहले में एक वीडियो बनाया था हाउ टू डिलीट इंस्टाग्राम अकाउंट पर्मानेटली जैसी वह वीडियो पब्लिश किया यूटूब पर उसके कुछ दिन के बाद इंस्टाग्राम ने एक पेज ही हटा दिया आप यूजर जैसी डिलीट करने क यह पेज हटा दिया हो यहां से क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग 20,000 महिने में डिलीट होते हैं इंस्टाग्राम अकाउंट तो चलिए फिर से प्रोसेस बताता हूं ध्यान से थोड़ा सा समझ लेना दो तरीक हैं डिलीट करने के अकाउंट तो पहला प्रोसेस शुरू से प्रोसे बता देता हूं आपको ताकि हो सकता पहली वार वीडियो देख रहे हो तो आप अपने इस्टाग्राम को लोगिन करें इस्टाग्राम एप के अंदर उसके बाद आप जाए सेटिंग में और मैंने अपना नाम नहीं बता है आपको पता तो मेरा नाम हिम्रान है और जाएगी सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है help में help में जाने के बाद आपको जाना है help center में help center पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ब्राउजर पूछा जाएगा तो आपको इस ब्राउजर चूज कर लीजिए और ब्राउजर से आप रिडिरेक्ट हो जाएंगे इस प लिखा हुआ है what's trending इसके नीचे आप देखेंगे taking a break from Instagram इस पर आपको क्लिक करना है और यह वाला page open हो जाएगा managing your account वाला अब यहां पर आपको क्लिक करना है how do I delete my Instagram account इस पर क्लिक करेंगे तो आप इस page पर आजाएंगे यहां पर लिखा हुआ है delete your account right अब अगर आपके smartphone में यह वाला option नहीं आता what's trending के नीचे जो है taking a break from Instagram account यह option आपके smartphone में नहीं आता है in future तो आप क्या करेंगे आपको उपर search करने वाला option मिलता है यहां पर आपको search करना है how do I delete my Instagram account यह ओपर ही आगया आपको उपर ही मिल जाएगा delete your account इस पर आपको click करना है अब फिर से आपका browser open करने के लिए का जाएगा फिर से आप अपना कोई भी browser choose कर लीजिए उसके बाद आपको यहां पर reason डालना होगा कि आप basically किस reason की वज़ए से Instagram account delete करने तो यहां पर आपको काफी सारे option मिल जाते हैं जो भी आपका reason है Instagram account delete करने के तो आप यहां पर वो choose कर सकते हैं वैसे आपका असली वाला reason क्या है मैंने पहले भी पूछा था और अब भी पूछ रहा हूं से बता देना comment box में क्यों delete कर रहे हो Instagram account ठीक है जैसे आप reason चूज करेंगे उसके नीचे आपको re-enter your password डालने के लिए का जाएगा तो आपको अपने Instagram account का password यहां पर डालना है password डालने के बाद आप नीचे देखेंगे यहां पर लिखा हुआ है delete और आपका यूजर ने में वो लिखा होगा उस पर आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको okay करने के लिए जाएगा confirm करने के लिए कहा जाएगा कि सच में अब delete करना जाते हो account तो आप confirm कर दीजे और आपका account delete हो जाएगा लेकिन तुरंत delete नहीं होगा यहां पर लिखकर आ रहा है नीचे date भी लिखकर आएगी कि अगर आप अभी अपना account delete करते हैं तो हम इसको अभी delete नहीं यह लोग backup के लिए एक महिने के लिए अपने server पर आपका account रखते हैं इसलिए क्या पता आपका mind change हो गया कि आपको नहीं करना account delete या कोई important चीज रह गयी account में फिर से आप login करना चाहते हैं तो इस वजह से यह एक महिने के लिए recover करने के लिए आपका account रखते हैं अगर आप Instagram account server से हमेशा के लिए हटा दिया जाएगा डिलीट कर दिया जाएगा जिसको आप कभी भी recover नहीं कर सकते हैं बाकि अगर आपके मन में कोई doubt है कोई confusion रहे गया हो तो आप description में जाए वहाँ पर आपको link मिल जाएगा हिंदी में step by step समझाया हुआ है ठीक है चेक कर लेना चै मतलब का चैनल है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा विडियो का लाइक तो करी देना मिल जाएगली वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल रखें लाव यू बाई बाई और टेक केरो